बेटा हल्की फुल्की याद आती है, आप डाइट पे तो नहीं हो?
No sir.
लगता मुझे ऐसे ही है बेटे, आप स्लाइड्स को भी पढ़ते हो और आधा आधा है ना फिर। अच्छा चलें ठीक है। अवेलेबिलिटी के अंदर आपके पास सबसे बड़ा जो अटैक होता है वो डिनाइल ऑफ सर्विसेज अटैक होता है, जो आपकी सर्विसेज को डाउन करता है बाय यूजिंग अनवांटेड पैकेट्स, ठीक है, फेक पैकेट्स जनरेट करता है। अब जब आप कभी ने पिंग कमांड किसी ने यूज की हो तो पिंग कमांड के अंदर हमारे पास जो है वो कुछ पैकेट सेंड होते हैं और वो पैकेट आपको दिखाए जाते हैं। लेट मी शो यू, एक मिनट सिर्फ वेट करें, मैं आपको दिखाता हूँ कि जो है वो <clears throat> किस तरह से पैकेट्स जो हैं वो आपके सेंड होते हैं। अच्छा, जिस स्क्रीन से आपको नजर आ रही होगी पिंग कमांड आप लोगों में से जिसने नहीं यूज की, ठीक है, वो जरा देख ले कि हमारे पास पैकेट सेंड किस तरह से होते हैं किसी भी नेटवर्क के ऊपर या किसी भी साइट के ऊपर या किसी भी सर्वर के ऊपर। जब भी कोई एक वेब काम कर रही होती है वो बेसिकली आपके वेब सर्वर के ऊपर काम कर रही होती है, ठीक है। अब वेब सर्विसेज में कौन कौन सी सर्विसेज होती हैं आप बताएं जरा मुझे, आप लोगों ने वेब पढ़ी है, लास्ट सेमेस्टर में ही पढ़ी है, अभी फ्रेश फ्रेश है। जब हम वेब को लाइव करते हैं तो वेब सर्वर के अंदर हमारे पास कौन कौन सी सर्विसेज होती हैं, कौन बताएगा? किसी को नहीं पता? सब आज बहुत अच्छे। अच्छा, जब भी हम वेब को लाइव करते हैं या आपने होस्टिंग अकाउंट देखा हो या आपने कभी डोमेन परचेज की हो, ठीक है, तो डोमेन क्या होती है बेसिकली आपका डीएनएस होता है, ठीक है। उसके अगेंस्ट जब आप होस्टिंग परचेज करते हैं तो होस्टिंग में आपको बेसिकली वेब सर्वर मिलता है। वेब सर्वर के अंदर डिफरेंट सर्विसेज होती हैं, माई एसक्यूएल की सर्विसेज होती हैं, उसके बाद अपाची की सर्विसेज होती हैं, एच टी टी पी एस की सर्विसेज होती हैं, एफ टी पी की सर्विसेज होती हैं और डिफरेंट सर्विसेज होती हैं जो कि मिल के आपका एक वेब सर्वर बनाती हैं जो कि आपकी वेब को लाइव करता है, ठीक है। अब देखें यहाँ पे मैं पिंग कमांड यूज कर रहा हूँ। पिंग का मतलब रियल लाइफ में क्या होता है, किसी को टच करना, ठीक है। अब ये जो डीएनएस लिखा हुआ है मैंने, ये है गूगल का डीएनएस, ठीक है। जिस तरह हम लिख दिया ना W W W dot Google dot com, ठीक है, तो मैं गूगल डॉट कॉम नहीं लिख रहा बल्कि eight dot eight dot 8.8 लिख रहा हूँ, ठीक है। अब ये मेरा एक सिस्टम था और मुझे नहीं पता था कि मेरा सिस्टम गूगल के सर्वर के साथ कनेक्ट है या नहीं है, ठीक है। मैं उसकी कनेक्टिविटी को चेक करना चाह रहा हूँ कि मेरा सिस्टम उसके साथ अटैच है या नहीं। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको डॉस अटैक करके भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो कि डॉस अटैक कैसे करते हैं किसी भी वेबसाइट के ऊपर या किसी सर्वर के ऊपर जब आपने कोई डॉस अटैक करना हो तो उसमें फेक पैकेट्स कैसे जनरेट किए जाते हैं। अभी इसमें सिर्फ आपने मैकेनिज्म देखना है कि आपका पैकेट अगर सेंड हो रहा है तो उसमें कितनी किस्म का मतलब मैकेनिज्म उसका किस तरह से है, किस तरह के फैक्टर उसके अंदर आ रहे होते हैं जब भी आपका कोई भी पैकेट आपके सर्वर तक सेंड हो रहा होता है। अब देखिए पिंग कमांड लिखी मैंने, गूगल का डीएनएस लिखा, उसके बाद आपने एंटर प्रेस किया, ठीक है। अब ये देखें यहाँ पे क्या कर रहा है, पिंगिंग किसको कर रहा है, गूगल के डीएनएस को विद 32 बाइट ऑफ डाटा, ठीक है। जो पैकेट आपका सेंड हो रहा है उसका साइज क्या है, 32 बाइट्स, ठीक है। अब ये देखें रिप्लाई फ्रॉम, यहां से पिंग कर रहा है और रिप्लाई आ रहा कहां से आ रहा है, गूगल के सर्वर से आ रहा है। और कितने बिट का डाटा है, बाइट्स का डाटा है 32 बाइट्स का। टाइम कितना ले रहा है जनाब, 44 एमएस। इसको हम पिंग कहते हैं। जो लोग पबजी खेलते होंगे उनको बहुत अच्छे से पता होगा कि उसमें पिंग बड़ा जो है वो एक मेजर चीज होती है। जो भी देखते हैं जब भी इंटरनेट कनेक्शन या कोई कहता है तो यार मेरा इतना पिंग आ रहा है, ठीक है। तो पिंग का मतलब ये होता है कि आपकी रिक्वेस्ट सर्वर से वापस कितने टाइम में आ रही है, ठीक है, उसमें डिले कितना आ रहा है, ठीक है। अब ये देखें यहाँ पे टाइम आ रहा है 44 एमएस, ठीक है, मिली सेकेंड्स के अंदर ये होता है। लेकिन जो अच्छा एमएस होता है वो 1 एमएस होता है, ठीक है। 1 एमएस से लेके 10 एमएस तक अगर आपका पिंग आ रहा है, ठीक है, इसे हम पिंग का टाइम कहते हैं। ये सर्वर तक रिक्वेस्ट मेरी गई, यहां से पिंग हुआ, ठीक है, यहां से पिंग हुआ, ये यहां से रिप्लाई आया, reply from server with 32 bytes of data packet, और टाइम कितना ले रहा है, 44 एमएस, ठीक है। और टीटीएल मैंने आपको क्लास में बताया था, टाइम टू लिव है। ये टाइम टू लिव क्यों यूज होता है, कौन बताएगा मुझे टीटीएल? हाँ जी, एनी वन ऑफ यू, कौन बताएगा, जल्दी बताएं टीटीएल क्या होता है। सारे सो गए हैं, जल्दी से बताएं ना टीटीएल क्या होता है।
सर टाइम टू लिव के इतने टाइम के बाद वो एक्सपायर हो जाएगा।
हाँ, उतने टाइम के बाद अगर ये टीटीएल आपके पास 52 है, 52 सेकंड्स के अंदर इसने आपकी रिक्वेस्ट को रिजॉल्व किया है, ठीक है। ये सेकंड्स के अंदर भी होती है, नैनो सेकंड, डिपेंड करता है आपके सर्वर के टाइम के ऊपर, ठीक है, कि आपके सर्वर ने रिक्वेस्ट का रिप्लाई इतने टाइम में करना था, एक फिक्स टाइम होता है टीटीएल का, पैकेट ने लीव करना होता है, ठीक है, इस टाइम ड्यूरेशन के अंदर, ठीक है। अगर पैकेट लीव नहीं करता इस टाइम ड्यूरेशन के अंदर तो आपका जो है वो टाइम आउट हो जाता है और सर्वर रिक्वेस्ट को डिनाई कर देता है, आपकी रिक्वेस्ट अनरीचेबल आती है, ठीक है। ये जब आप फॉर एग्जांपल आप जो है वो अपने सिस्टम जब आपका नेटवर्क के साथ कनेक्ट नहीं होगा, इंटरनेट के साथ कनेक्ट नहीं होगा, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, आपने पिंग कमांड को यूज करना है, ठीक है। जिस तरह सिंपल एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, जब आप किसी का नंबर ट्राई कर रहे होते हो, उसका नंबर नेटवर्क में नहीं होता, ठीक है, वो बंदा किसी ऐसी जगह होता है जहाँ पे उसका नेटवर्क नहीं आ रहा होता, तो उस उस टाइम आपका जो नंबर है वो अनरीचेबल जा रहा होता है, अनरीचेबल, ठीक है, कि मीन वहां पे आपका नेटवर्क एग्जिस्ट नहीं कर रहा, आपकी सर्विसेज एग्जिस्ट नहीं कर रही, ठीक है। तो जब आप विदाउट नेटवर्क इंटरनेट जो है वो आप गूगल के डीएनएस को करना चाहोगे या किसी भी ऐसी सर्विस को जो वैन के ऊपर है और आप वैन से कनेक्टेड नहीं हो, तो वो आपका यहाँ पे होस्ट अनरीचेबल देगा बजाय कि वो पिंग करेगा, ठीक है, क्योंकि वो पिंग तो होगा ही नहीं, क्योंकि वो आपके नेटवर्क का पार्ट ही नहीं होगा, ठीक है, इसलिए जो है वहां पे वो पिंग नहीं होगा। चलें जी, हम नेक्स्ट अपने लेक्चर को आगे लेके चलते हैं। होप सो पिंग कमांड का आपको अच्छे समझ आ गया होगा। अच्छा जी, इंटेग्रिटी लास्ट चीज रहेगी हमारे पास कि आप इंटेग्रिटी बेसिकली डाटा की करेक्टनेस होती है कि आपका डाटा कितना करेक्ट है, ठीक है, वेदर जो मैसेज आपने सेंड किया था वही एंड यूजर तक पहुंचा है या उसमें कोई रद्दोबदल कर दिया गया है, ठीक है। अब देखिए, change in adequate way and modification done by authorized people, ठीक है। अब ऑथराइज्ड पीपल तो ठीक है, लेकिन अनऑथराइज्ड पीपल के पास जो है वो आपकी इंटेग्रिटी सेव नहीं होती, ठीक है। ऑथराइज वे में और अनऑथराइज वे में, ये दो चीजों का आपने ख्याल रखना है। और इन तीनों फैक्टर्स को जब भी आपने सिक्योरिटी को इम्प्लीमेंट करना है तो इन तीनों चीजों को आपने जो है वो सिक्योरिटी मॉडल को सामने रखना है और इन तीनों चीजों को फुलफिल होना चाहिए, कॉन्फिडेंशियलिटी, अवेलेबिलिटी एंड इंटेग्रिटी। अच्छा जी, नेक्स्ट हम देखते हैं अटैक्स। अटैक प्रोसेस बेसिकली क्या होता है, क्यों किया जाता है, ठीक है, और इसकी जरूरत क्यों पेश आती है। अब देखिए मेथड्स हैं आपके पास। सबसे पहले एबिलिटी, इंफॉर्मेशन एंड टूल्स, ठीक है, मेथड है अटैक का। सबसे पहले आपके पास एबिलिटी होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास टारगेट के बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, ठीक है। लाइक like, जिस तरह इन अ रियल लाइफ जब हमारी आर्मी किसी पे अटैक करती है तो सबसे पहले उस आर्मी की एबिलिटी है कि वो अटैक कर सकती है या नहीं कर सकती। उसके बाद जो भी उसका एनिमी है फॉर एग्जांपल, तो उसके बारे में वो प्रॉपर इंफॉर्मेशन रखती है, ठीक है। उस टारगेट के बारे में इंफॉर्मेशन होती है, जिस भी टारगेट के ऊपर अटैक करना होता है उस टारगेट के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन कलेक्ट की जाती है, जिसे हम सोशल इंजीनियरिंग कहते हैं, ठीक है। सोशल इंजीनियरिंग में डिफरेंट टेक्निक्स होती हैं टारगेट के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने की। आप टारगेट को इतनी जल्दी अच्छा एक्सप्लॉइट कर सकते हो, इतनी जल्दी उसके ऊपर अटैक कर सकते हो जब आपको उसके बारे में बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन होगी।
ठीक है नेक्स्ट हमारे पास है टूल्स। तो टूल्स डिफरेंट आपके पास सॉफ्टवेयर हो सकते हैं, जिन सॉफ्टवेयर या टूल्स को यूज करते हुए जो है वो आप अटैक्स को जो है वो कर सकते हैं, ठीक है, लॉन्च कर सकते हैं, सिस्टम को कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पास अपॉर्चुनिटी, टाइम एंड एक्सेस, दो चीजें आपके पास आती हैं इसमें। और तीसरा आपके पास motive, testing system reliability, competition between attackers और टेस्टिंग their own skills, ठीक है। मोटिव मुख्तलिफ किस्म के हो सकते हैं, कुछ फाइनेंशियल मोटिव भी होते हैं, ठीक है। Breaking into well secured system like law enforcement, government agencies, ठीक है, डिफरेंट किस्म के सिस्टम्स को अगर आप जो है वो ब्रेक करना चाहते हैं। To gain the popularity, financial gain, information gain, ठीक है। कुछ लोग होते हैं कि फेम हासिल करने के लिए जो है वो अटैक्स वगैरह जनरेट करते हैं मुख्तलिफ मल्टीनेशनल कंपनीज पे, उसके बाद फाइनेंशियल गेन के लिए करते हैं, ठीक है। फाइनेंशियल गेन का आपको पता होगा, तावान वगैरह के लिए, ठीक है, कि साइट को हैक किया और उसके बारे में जो है वो आपको कहा कि इतने पैसे पे करें तो आपकी साइट दोबारा जो है वो चल जाएगी। नेक्स्ट है आपके पास इंफॉर्मेशन गेन के कोई भी इंफॉर्मेशन गेन करने के लिए, ठीक है। एंड जस्ट फॉर फन भी कुछ लोग करते हैं, नॉट मोटिव एट ऑल, ठीक है। तो जस्ट फॉर फन जो करते हैं वो तो दूसरों का नुकसान ही करते हैं, इसलिए। अच्छा जी, नेक्स्ट आप देखें हमारे पास सिक्योरिटी आर्किटेक्चर है, the O S I open system interconnection, एक ओ एस आई मॉडल आपने पढ़ा था, ठीक है। ये O S I model security architecture का है, जिसमें सबसे पहले आपके पास सिक्योरिटी अटैक है, security mechanism and security services, ठीक है। सिक्योरिटी अटैक का ऑलरेडी आपको पता है कि क्या होता है, any action that compromises the security of information, ठीक है। कोई भी एक्शन जिससे आपका सिस्टम कॉम्प्रोमाइज हो सके, जिससे आपकी सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज हो सके, वो बेसिकली आपके पास क्या होता है, सिक्योरिटी अटैक होता है। नेक्स्ट है आपके पास सिक्योरिटी मैकेनिज्म, वो मैकेनिज्म जो आपकी सिक्योरिटी में बहुत अहम होता है और वो प्रिवेंशन के लिए काम आता है। A mechanism that is designed to prevent, detect और recover from attack, security attack, ठीक है। सबसे पहले क्या कर रहा है, डिजाइन कर रहा है प्रिवेंट और डिटेक्शन के लिए, प्रिवेंशन और डिटेक्शन के लिए, ठीक है। मैकेनिज्म सबसे पहले प्रिवेंशन और डिटेक्शन के लिए काम कर रहा है। उसके बाद फॉर एग्जांपल आपके सिस्टम पे अटैक लॉन्च हो जाता है और उसके बाद आप जो है वो रिकवर करते हो अपने सिस्टम को फ्रॉम सिक्योरिटी अटैक्स, ठीक है। सिक्योरिटी अटैक कोई लॉन्च हो गया आपके सिस्टम पे और उसके बाद आप अपने सिस्टम को वापस रिकवर करते हो, ठीक है, वापस इनिशियल स्टेज पे लेके आते हो। ये डिफरेंट मैकेनिज्म्स होते हैं, इसमें डिफरेंट टेक्निक्स यूज की जाती हैं। नेक्स्ट है आपके पास security service, service a service that enhances the security of data processing systems and information transfers. A security service may use one or more security mechanism. Different किस्म के मैकेनिज्म, डिफरेंट किस्म के टूल्स एंड टेक्निक्स यूज होते हैं जो कि आपके पास सिक्योरिटी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं ताकि आपका सिस्टम जो है वो प्रिवेंट कर सके उन सारे अटैक्स को, जो भी अटैक उसके ऊपर लॉन्च हो और आपकी सिक्योरिटी को मजीद सिक्योर बनाया जा सके। ठीक है, इसमें डिफरेंट किस्म के सॉफ्टवेयर यूज़ होते हैं, डिफरेंट किस्म के टूल्स यूज़ होते हैं, डिफरेंट किस्म के हार्डवेयर यूज़ होते हैं। ठीक है, डिपेंड करता है कि आपको आपके सिस्टम की सिक्योरिटी का लेवल क्या है, ठीक है, और उसके अकॉर्डिंगली आप उसके ऊपर क्या इम्प्लीमेंट करने जा रहे हो। अच्छा जी, नेक्स्ट हमारे पास दो तरह के अटैक्स होते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे एक्टिव अटैक की। एक्टिव अटैक वो अटैक होता है जो लाइव अटैक किया जाता है और डायरेक्टली सिस्टम को एक्सप्लॉइट कर दिया जाता है। ठीक है, वो उसमें उसका मोटिव कोई भी हो सकता है, वो फाइनेंशियल गेन के लिए हो सकता है, वो पॉपुलैरिटी के लिए हो सकता है, वो इंफॉर्मेशन गैदरिंग के लिए हो सकता है। ठीक है, तो एक्टिव अटैक में जब भी आपका अटैकर होता है वो लाइव सिस्टम पे आपके सिस्टम को डायरेक्टली अटैक करता है और आपके सिस्टम को जो है वो ब्रेक कर देता है और आपके सिस्टम के अंदर जितनी भी इंफॉर्मेशन वगैरह होती है उसको डिस्ट्रॉय कर देता है। ठीक है, attempt to alert system resources और affect their operation. Active attacks involve some modification of the data stream to the creation of false stream and can be subdivided into four categories. ठीक है, इसकी डिफरेंट टाइप्स होती हैं, हम नेक्स्ट लेक्चर में इसकी टाइप्स भी पढ़ेंगे कि एक्टिव अटैक्स की कितनी टाइप्स होती हैं, इसमें कौन कौन से अटैक्स होते हैं। उसके बाद हमारे पास पैसिव अटैक होते हैं। पैसिव अटैक जो होता है ये कभी भी डायरेक्टली अटैक नहीं किया जाता। ठीक है, इसमें अटैकर आपके सिस्टम की एक्सेस ले लेता है लेकिन वो स्पाई रहता है। ठीक है, उसके अंदर वो एज अ जासूस जिसे आप स्पाई कहते हो, ठीक है, इस तरह से काम करता है। फॉर एग्जाम्पल आप किसी को कोई मैसेज भेज रहे हो, ठीक है, पैसिव अटैक की एक सिंपल एग्जांपल मैं आपको देता हूँ कि फॉर एग्जांपल कोई बंदा लॉ एनफोर्समेंट के अंदर काम करता है, ठीक है, और अब लॉ एनफोर्समेंट क्या करती है, उस लॉ एनफोर्समेंट ने उसके मोबाइल तक भी एक्सेस ली हुई है, ठीक है, लेकिन उसे नहीं पता, उसका मोबाइल ट्रेस हो रहा है, उसकी कॉल्स ट्रेस हो रही हैं, ठीक है, उसके मैसेजेस ट्रेस हो रहे हैं, इवन कि उसकी फैमिली के अंदर जितने भी यूज होते हैं टेलीकॉम के हवाले से, ठीक है, वो सबको मॉनिटर कर रहे होते हैं। ठीक है, अब अटैक उन्होंने किया हुआ है, एक्सेस ली हुई है, लेकिन वो स्पाई हैं just for the monitoring purpose और चेक कर रहे हैं कि ये इंफॉर्मेशन कहीं मतलब बताते तो नहीं है किसी को कि हम ये इस इसके लिए काम करते हैं या हमारा आज ये ऑपरेशन था। ठीक है, तो वो उस हवाले से जितनी भी चीजें होती हैं वो सारी पैसिव अटैक में आती हैं कि अटैक की एक्सेस ले ली जाती है लेकिन उसमें स्पाई रहा जाता है। ठीक है, वो डायरेक्टली कभी भी सिस्टम को एक्सप्लॉइट नहीं किया जाता। ठीक है, स्लाइड्स में आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा एंड uh, सिर्फ एक मिनट मुझे अटेंडेंस लेने दीजिएगा, उसके बाद जो है वो आप क्लास को लीव कीजिएगा।
अच्छा जी, लेक्चर जो है वो मैं अपलोड कर दूंगा। उसके बाद आप लोगों को अगर मज़ीद इसमें कोई चीज़ें समझ नहीं आती तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं बाद में, ठीक है। बाकी अटैक्स के बारे में, अटैक इंशाल्लाह कल के लेक्चर में परफॉर्म करके भी दिखाऊंगा आपको कि डॉस अटैक किस तरह से किया जाता है, ठीक है, उसका मैकेनिज्म क्या है और फेक पैकेट्स को किस तरह से जनरेट किया जाता है, टीटीएल को हम किस तरह से बढ़ा सकते हैं ड्यूरिंग डॉस अटैक, ठीक है, ताकि आपका लिंक एक्सपायर ना हो। ठीक है जी, आ, किसी का कोई क्वेश्चन है तो काइंडली पूछ सकते हैं, अदरवाइज मैं क्लास को कट कर दूँ। Everything is okay?
No sir. Okay sir.
Yes sir.
Okay ji, thank you so much, will see you tomorrow इंशाअल्लाह। Have a nice day, अल्लाह हाफिज़।